स्वागत है आप सभी का आपके अपने YouTube चैनल iLawTalks पर। मित्रों, आज हम बात करेंगे भारत के संविधान की। भारत के संविधान के अंतर्गत आज हम चर्चा करेंगे सर्वोच्च न्यायालय के गठन की, सर्वोच्च न्यायालय के न्यायाधीशों की नियुक्ति की, उनकी योग्यता के बारे में, उनको कितना वेतन मिलता है, कितना भत्ता मिलता है और अगर उन पे आ, उनको पद से हटाया जाए तो महाभियोग के माध्यम से हटाया जाएगा और महाभियोग की जो प्रोसेस है वो क्या होती है, इन सभी के बारे में आज हम चर्चा करने वाले हैं। आज का वीडियो जो है वो कंपटीशन एग्ज़ाम वालों के लिए तो है ही, पर साथ ही साथ लॉ के स्टूडेंट्स के लिए भी महत्वपूर्ण है। इस वीडियो को देखने से पहले चैनल को सब्सक्राइब ना किया हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें और लेटेस्ट अपडेट के लिए बेल आइकन को क्लिक कर दें। भारत के संविधान के भाग पाँच और अध्याय चार के तहत सर्वोच्च न्यायालय स्थापित किया गया है। संविधान के अनुच्छेद 124 से लेकर एक के अंतर्गत सर्वोच्च न्यायालय की संरचना और उसके अधिकार क्षेत्रों के नियमों का वर्णन किया गया है। सर्वोच्च न्यायालय के गठन की अगर हम बात करें तो सर्वोच्च न्यायालय के गठन का प्रावधान की शक्ति जो है वो अनुच्छेद 124 में दी गई है। सर्वोच्च न्यायालय की स्थापना, उसका गठन, उसकी अधिकारिता, शक्तियाँ के अंतरण से संबंधित जितने भी नियम हैं और कानून हैं, इनको बनाने की जो शक्ति है वो संसद को प्राप्त है। भारत की न्यायिक व्यवस्था जो है वो इकहरी है और एकीकृत है, जिसके सर्वोच्च न्याय सर्वोच्च पर जो है भारत का सर्वोच्च न्यायालय है। ये भारत का अंतिम न्यायालय है, इसके बाद और कोई न्यायालय नहीं है। भारतीय संविधान के अनुच्छेद 124 के तहत भारत में सर्वोच्च न्यायालय की स्थापना की गई। अब सर्वोच्च न्यायालय की स्थापना के बारे में कुछ महत्वपूर्ण बिंदु हैं जो मैं आपको बता रही हूँ। सर्वोच्च न्यायालय की स्थापना 28 जनवरी 1985 को भारत की राजधानी नई दिल्ली में तिलक रोड स्थित 22 एकड़ जमीन के एक वर्गाकार जमीन पर की गई थी, जिसका डिजाइन केंद्रीय लोक निर्माण विभाग के प्रथम भारतीय अध्यक्ष मुख्य वास्तुकार गणेश भिकाजी देवलालीकर द्वारा इंडो ब्रिटिश स्थापत्य शैली किया गया था।
फिर जो सर्वोच्च न्यायालय है उसका स्थान कहाँ पे होगा? तो संविधान के अंतर्गत दिल्ली को सर्वोच्च न्यायालय का स्थान घोषित किया गया है। ये मुख्य न्यायाधीश को अन्य किसी स्थान अथवा एक से अधिक स्थानों को सर्वोच्च न्यायालय के स्थान के रूप में नियुक्त करने का अधिकार प्रदान करता है। अगर हम सर्वोच्च न्यायालय के स्थान की बात करें तो संविधान द्वारा सर्वोच्च न्यायालय का स्थान हमको क्या दिया गया है? दिल्ली। दिल्ली में ही सर्वोच्च न्यायालय सुप्रीम कोर्ट जो है वो दिल्ली में ही होगा। लेकिन एक प्रावधान और भी किया गया है कि अगर सर्वोच्च न्यायालय का मुख्य न्यायाधीश चाहे तो वो किसी अन्य स्थान या एक से अधिक स्थानों पर भी सर्वोच्च न्यायालय की स्थापना कर सकता है और वहाँ पर सर्वोच्च न्यायालय के स्थान के रूप में उसको नियुक्त करने का अधिकार है। तो ये अधिकार किसको है? मुख्य न्यायाधीश को। वह राष्ट्रपति के अनुमोदन से ही इस संबंध में निर्णय ले सकता है। अब ये तो हो गया कि सर्वोच्च न्यायालय अगर एक से अधिक बनाना हो तो सर्वोच्च न्यायालय को कौन कर सकता है? मुख्य न्यायाधीश। लेकिन मुख्य न्यायाधीश अकेले ये डिसीजन नहीं ले सकता। उसको क्या करना है? राष्ट्रपति का अनुमोदन करवाना होगा, राष्ट्रपति की अनुमति लेनी होगी। ये प्रावधान केवल वैकल्पिक है, अनिवार्य नहीं है। इसका अर्थ यह है कि कोई भी अदालत, न्यायालय, राष्ट्रपति या मुख्य न्यायाधीश को सर्वोच्च न्यायालय को किसी अन्य स्थान पर नियुक्त करने के लिए कोई निर्देश नहीं दे सकती है। मतलब ये एक वैकल्पिक है, ये एक आ, आ, मतलब इसका ये नहीं है कि आपको बनाना ही कंपलसरी नहीं है, अगर चाहे तो वो निर्देश दे सकता है। भारत को एक संप्रभु लोकतंत्रा लोकतांत्रिक गणराज्य बनाने के दो दिन के बाद भारत का उच्चतम न्यायालय अस्तित्व में आया। सर्वोच्च न्यायालय के उद्घाटन के बाद संसद भवन के chamber of princess Narendra Mandal पहली बैठक की शुरुआत की गई थी। सर्वोच्च न्यायालय बार एसोसिएशन सर्वोच्च न्यायालय की बार है। अब हम बात करते हैं सर्वोच्च न्यायालय में न्यायाधीशों की कुल संख्या कितनी है। सर्वोच्च न्यायालय के न्यायाधीशों की संख्या का वर्णन अनुच्छेद 124 एक में किया गया है। वर्तमान में सर्वोच्च न्यायालय में न्यायाधीशों की कुल संख्या चौंतीस है, जिसमें एक मुख्य न्यायाधीश सहित तैंतीस अन्य न्यायाधीश को मिलाकर सर्वोच्च न्यायालय का गठन किया गया है। सर्वोच्च न्यायालय के न्यायाधीशों की संख्या को निश्चित करने का अधिकार भारतीय संसद को प्राप्त है।
सर्वोच्च न्यायालय में न्यायाधीशों की जो संख्या है 2019 के विधेयक में चार न्यायाधीशों की वृद्धि की गई। इसमें मुख्य न्यायाधीश सहित न्यायिक शक्ति को 31 से बढ़ाकर 34 कर दिया गया है। सर्वोच्च न्यायालय के न्यायाधीशों की योग्यता की अगर हम बात करें तो सर्वोच्च न्यायालय के न्यायाधीशों की योग्यता का वर्णन भारतीय संविधान के अनुच्छेद 124 तीन में किया गया है, जिसके लिए निम्नलिखित योग्यता आवश्यक है। पहला, वो भारत का नागरिक हो। दूसरा, उसे कम से कम पाँच वर्षों के लिए किसी उच्च न्यायालय या उत्तरोत्तर एक से अधिक न्यायालय का न्यायाधीश होना चाहिए। उसे दस वर्षों के लिए उच्च न्यायालय का या उत्तरोत्तर एक से अधिक उच्च न्यायालय का अधिवक्ता होना चाहिए या उसे राष्ट्रपति के मद में एक प्रतिष्ठित न्यायवादी होना चाहिए। सर्वोच्च न्यायालय के न्यायाधीश अवकाश प्राप्त करने के बाद भारत के किसी भी न्यायालय या किसी भी अधिकारी के सामने वकालत नहीं कर सकते। सर्वोच्च न्यायाधीशों की शपथ ग्रहण की अगर हम चर्चा करें कि इनको शपथ कौन दिलाता है, कैसे दिलाता है तो सर्वोच्च न्यायालय के न्यायाधीशों को पद और उनकी गोपनीयता की शपथ राष्ट्रपति दिलाता है। सर्वोच्च न्यायालय के न्यायाधीशों को भारत के राष्ट्रपति के समक्ष भारत के संविधान के प्रति सच्ची श्रद्धा और निष्ठा और देश की एकता और अखंडता को अक्षुण्ण बनाए रखने की शपथ ग्रहण करनी होती है। यानी सर्वोच्च न्यायालय का जो न्यायाधीश है, वो किसके सामने शपथ लेगा? राष्ट्रपति के सामने। क्या शपथ लेगा? तो ये शपथ लेगा कि संविधान के प्रति वो सच्ची श्रद्धा रखेगा, निष्ठा रखेगा, देश की एकता और अखंडता को बनाए रखेगा, वो ये सब चीज़ों की शपथ लेगा। अब हम बात करते हैं सर्वोच्च न्यायालय के न्यायाधीशों की नियुक्ति की। सर्वोच्च न्यायालय के न्यायाधीशों को राष्ट्रपति द्वारा नियुक्त किया जाता है। सर्वोच्च न्यायालय के न्यायाधीशों की नियुक्ति कौन करता है? तो राष्ट्रपति करता है। सर्वोच्च न्यायालय के मुख्य न्यायाधीश इस संदर्भ में राष्ट्रपति को परामर्श देने के पूर्व अनिवार्य अनिवार्य रूप से चार वरिष्ठ न्यायाधीशों के समूह से परामर्श प्राप्त करते हैं और प्राप्त करने के बाद राष्ट्रपति को परामर्श देते हैं। तो राष्ट्रपति की जो, सर्वोच्च न्यायालय की जो नियुक्ति है वो कौन करता है? राष्ट्रपति करता है। पर क्या राष्ट्रपति अकेले कर देता है? नहीं, राष्ट्रपति मुख्य न्यायाधीश से परामर्श लेगा और मुख्य न्यायाधीश क्या करेगा? चार वरिष्ठ न्यायाधीशों का एक समूह बनाएगा और उन समूह से परामर्श लेगा। उनसे प्राप्त परामर्श के आधार पर राष्ट्रपति को परामर्श देगा।
अब यहाँ एक महत्वपूर्ण तथ्य आपको और बताते चले, जो कई बार कंपटीशन एग्जाम में पूछा जाता है कि सबसे अधिक समय तक न्यायाधीश के पद पर कौन रहा। तो सबसे अधिक समय तक मुख्य न्यायाधीश के पद पर रहने वाले न्यायाधीश यशवंत विष्णु चंद्रचूड़ थे, जिनका कार्यकाल 22 फरवरी 1978 से 11 जुलाई उन्नीस तक, यानी कि दो हज़ार छह सौ छियानवे दिन का था। और फिर प्रश्न एक ये भी आता है कि सबसे कम समय तक मुख्य न्यायाधीश के पद पर कौन रहा? तो न्यायाधीश कमल नारायण सिंह, जिनका कार्यकाल 25 नवंबर उन्नीस सौ इक्यानवे से 12 दिसंबर उन्नीस सौ इक्यानवे तक था, यानी कि 17 दिन था। सर्वोच्च न्यायालय के न्यायाधीशों की आयु सीमा और महाभियोग। अगर हम उनकी आयु सीमा की बात करें तो सर्वोच्च न्यायालय के न्यायाधीश बनने के लिए न्यूनतम आयु सीमा निर्धारित नहीं की गई है। सर्वोच्च न्यायालय के न्यायाधीशों की कार्य अवधि उनके आयु के पैंसठ वर्ष तक की होती है, किंतु इसके पहले वह राष्ट्रपति को संबोधित कर अपना इस्तीफा दे दे सकता है। देखिए, आयु सीमा एक सर्वोच्च न्यायालय के न्यायाधीश कौन सी उम्र का व्यक्ति बन सकता है, तो यहाँ आयु सीमा कुछ भी नहीं दी है, किसी भी आयु का व्यक्ति बन सकता है, लेकिन यहाँ पर उसकी रिटायरमेंट की उम्र ज़रूर बताई गई है कि कितनी उम्र तक वो काम कर सकता है। तो पैंसठ वर्ष की उम्र तक वो काम कर सकता है। इसके पहले अगर वो अपने पद से इस्तीफा देना चाहता है तो राष्ट्रपति को संबोधित करके अपना इस्तीफा दे सकता है। यानी सर्वोच्च न्यायालय का न्यायाधीश अपना इस्तीफा किसे देगा? राष्ट्रपति को देगा। ये बहुत महत्वपूर्ण बिंदु हैं जो प्रतियोगी परीक्षाओं में पूछे जाते हैं। अब हम इनके महाभियोग की बात करते हैं। महाभियोग के लिए संसद के दोनों सदन अलग-अलग प्रस्ताव पारित करके एक ही सत्र में उपस्थित थी तथा मतदान करने वाले सदस्यों की कुल संख्या का दो बटा तीन बहुमत का होना आवश्यक होता है। अगर एक सर्वोच्च न्यायालय के न्यायाधीश को उसके पद से हटाना है तो उसके ऊपर महाभियोग लगेगा। और महाभियोग कैसे लगेगा? संसद के दोनों सदन जो हैं वो अलग-अलग प्रस्ताव पारित करेंगे, एक ही सत्र में दोनों उपस्थित होंगे, मतदान भी दोनों करेंगे और मतदान करने वाले जो सदस्य हैं उसकी संख्या का दो बटा तीन बहुमत होना आवश्यक है, तभी उसको पद से हटाते हैं। महाभियोग किन आधारों पर लग सकता है? कदाचार के आधार पर, शारीरिक व मानसिक असमर्थता के आधार पर, संसद के प्रत्येक सदन द्वारा अनुच्छेद एक सौ चौबीस चार के तहत विशेष बहुमत प्रक्रिया द्वारा पारित महाभियोग प्रस्ताव के माध्यम से हटाया जा सकता है। अब हम थोड़ी सी चर्चा कर लेते हैं कि महाभियोग की जो प्रक्रिया है वो सबसे पहली बार कब चली थी? उन्नीस सौ इक्यानवे से उन्नीस सौ तिरानवे के बीच में।
सर्वोच्च न्यायालय के न्यायाधीश वी रामास्वामी के खिलाफ और 2011 में चली थी कोलकाता उच्च न्यायालय के मुख्य न्यायाधीश सौमित्र सेन के खिलाफ महाभियोग लाया गया था। राज्यसभा में पारित होने के बाद लोकसभा में पारित होने के पहले ही उन्होंने त्यागपत्र दे दिया था। फिर सिक्किम उच्च न्यायालय के न्यायाधीश पी डी दिनाकरण ने महाभियोग की कार्रवाई शुरू होने से पहले त्यागपत्र दे दिया था। ये कुछ ऐसे महत्वपूर्ण बिंदु हैं जो मैं आपको बीच-बीच में बता रही हूँ, क्योंकि इससे रिलेटेड क्वेश्चन बनते हैं। सर्वोच्च न्यायालय के न्यायाधीशों के वेतन की और उनके भत्ते की बात करें तो सर्वोच्च न्यायालय के न्यायाधीशों के वेतन और भत्ते कहाँ से मिलते हैं? भारत की संचित निधि से। इसका वर्णन कहाँ किया गया है? अनुच्छेद 125 में। अब कितना मिलता है? तो वर्तमान में सर्वोच्च न्यायालय के मुख्य न्यायाधीश को दो लाख अस्सी हजार रुपये हर महीने मिलते हैं और अन्य न्यायाधीशों को दो लाख पचास हजार रुपये प्रति माह प्राप्त होता है। इसके पहले सर्वोच्च न्यायालय के मुख्य न्यायाधीश का जो वेतन था वो एक लाख रुपए प्रति माह था और अन्य न्यायाधीशों के न्यायालय का जो न्यायाधीश थे उनका नब्बे हजार रुपये था। इसके अलावा सरकार द्वारा सुप्रीम कोर्ट के न्यायाधीशों को निःशुल्क आवास, मनोरंजन के लिए, काम के लिए कर्मचारी, कार और यात्रा भत्ता मिलता है। अब इसके अलावा न्यायाधीशों को भत्ते के रूप में क्या मिलता है? तो जिस घर में वो रहते हैं वहाँ उनको किराया नहीं देना होता है। किराए के अलावा लाइट का बिल भी उनको नहीं लगता है, टेलीफोन जो लगता है उसका बिल भी उनको नहीं देना है। कार मिलती है, अगर कार उनकी खुद की हो तो पेट्रोल का जो खर्च है सरकार उठाती है, उनके यात्रा का जो भत्ता है वो सब उनको मिलता है। उनके घर में कर्मचारी होते हैं काम करने वाले, जिनका पैसा जो है वो सरकार चुकाती है। तो मित्रों, आज की वीडियो में हमने भारत के संविधान के एक महत्वपूर्ण विषय के ऊपर चर्चा की है, जो कि प्रतियोगी परीक्षाओं के लिए महत्वपूर्ण है, जो सिविल जज की, एडीपीओ की और जो तैयारी कर रहे हैं या जो फिर अन्य लॉ से संबंधित कंपटीशन एग्ज़ाम की तैयारी कर रहे हैं, उन स्टूडेंट्स के लिए ये वीडियो बहुत ही महत्वपूर्ण है। वीडियो अगर आपको पसंद आता है तो आप लाइक करिए, कमेंट्स करिए, अधिक से अधिक इसको शेयर करिए। मिलते हैं अगले वीडियो में एक नए विषय के साथ। तब तक के लिए शुक्रिया, धन्यवाद।